तो दोस्तों वेलकम टो क्विकर्णिंग्स इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा एक नहीं UHRS क्वालिफिकेशन की CAQ answer credibility यह बहुत ही tricky qualification है और high paying भी है आपको हर एक vendor पर मिल जाएगी और यह regular retap है तो चलिए देखते हैं इसको कैसे qualify करना है यहाँ पर देखिए आपको यह बताना है कि जो source page है answer का वो credible है की नहीं और उसका कितना impact है तो यहाँ पर देखिए जब भी कोई medical से related बात हो जैसे यह NHS national health survey तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो band 3 rate यह NHS UK की website है तो यहाँ से user की query थी तो इसको मैंने high impact लगाया और credible source भी है क्योंकि यह domain name है वो UK का था federal budget 2019 और 2020 यह भी high impact query है because जो भी budget की चीज़े हैं वो users के लिए या फिर जो भी people होते हैं उनके लिए important होती है तो इसको मैं high impact लगाऊंगा और यह credible source नहीं है because यह एक तरह का blog है the balance और credible है कि नहीं यह आपको कैसे पता चलेगा या तो government की official site हो या फिर कोई trust worthy जैसे Wikipedia का page है तो वहाँ पर आप trust कर सकते हो और इसके अलावा इसको मैंने not credible लगाया next one is R0300 phone numbers free तो यह phone numbers कहाँ पर free होते हैं इसके बारे में query है तो यह देख सकते हैं आप service provider free calls to this number from landlines तो यह sensitive query है तो इसका impact बहुत ज़्यादा रहेगा तो इसलिए मैं इसको high impact select करूँगा अब देखते हैं कि यह जो answer का URL है यह credible है कि नहीं मतलब website तो यह credible नहीं है यह आप कैसे पता लगा सकते हो आप तो एक तो इसका आपको content पढ़ना है read करना है content में अगर कहीं पर add वगरा दिखता है तो वो credible source नहीं होता है और formatting नहीं थी है formatting अगर easy है professional है तो वो credible होगा तो next one is skin color is dark why my skin color is dark तो यह भी high impact करेगा user पे तो इस लेकिन यह जो source page है वो credible नहीं है यह beauty की site थी इसले मैंने इसको select किया not credible Jonah 13 Jonah 13 इस query को समझने के लिए आप web page पे देख सकते हैं web page पे Bible gateway का page है Bible gateway के page से आप Bible की जो verse है वो आप पढ़ सकते है तो official page है यह किसी entity का Bible gateway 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 तो यह credible source होगा और यह low impact होगा क्योंकि इसमें user का intent सिर्फ Jonah 13 verse को जानना था जो कि किसी और को impact नहीं करेगा तो इसलिए मैंने इसको low impact लगाया submit next one is gang wears yellow तो यहाँ पर देखिए gang wears yellow इसमें यह बताया गया कि जो gang wears है वो yellow dress ही क्यों पहनती है और कोई सी क्यों नहीं पहनती है तो आप देख सकते हैं जो Google का page है यहाँ पर बहुत सारे results है अलग अलग website से so what is the meaning and this quora.com पर भी आपको answer मिल जाएगा what gangs wear purple and yellow and our everyday life यह low impact की query है और इसमें यह जो source है वो less credible होगा क्योंकि जो इसका content है वो या website कह सकते हो आप वो rank नहीं कर रही है Google पर जब rank नहीं करती है तो source less credible होता है less credible से अच्छा है आप इसको not credible select करो because less credible में वो websites आती हैं जो authorized होती है not official one but authorized one तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि authority नहीं है gang color को बताने की जो भी आपने blog देखा या blog post देखी और everyday life में यह देखिए लेकिन आप यह content देख सकते है content में कोई add नहीं दिख रहा है और एक बार फिर से से और हो सकते हैं आप google का page देखके और यहाँ पर website का link नहीं दिख रहा है तो ऐसे cases में not credible select करना better होगा so I submit next one is door wing gear door wing gear यह low impact की query है यहाँ पर देखिए page not found है ऐसा नहीं है कि page यह जो website है पहले नहीं चल रही थी तो इसको less credible लगाएंगे क्योंकि अभी का जो page है वो नहीं मिला आपको not found दिखा रहा है तो इस case में आप less credible लगा सकते हैं और google पर देखिए यह door wing gear की images है इसको less credible select किया then okay submit next one is sundial sundial एक तरह की device है तो यह low impact की query होगी इसका user पर कोई impact ज्यादा नहीं पड़ेगा answer मिल सकता है easily और यह credible source होगा because जो wikipedia का page है वो trustworthy होता है तो high authority भी होगी लेकिन wikipedia का page अगर आप medical के terms में देखें तो high authority नहीं होता है या फिर कोई sensitive चीज़े हैं तो उनके case में wikipedia हमेशा not credible या फिर less credible होगा तो यहाँ पर next one is calamine lotion ingredients यहाँ पर जो है impact वो हाई होगा और जो website आपको given है वो not credible है because यह कोई beauty का blog है website है official नहीं थी इसलिए मैंने इसको submit किया next one is check refund status तो check refund status में देखिए यह tax related है तो यह high impact करेगा अगर user को wrong information मिल गई तो इसलिए credible source होना जरूरी है bankvazar.com यह credible source नहीं है यह e-commerce यह website है यह सिर्फ आपको financial related सभी articles provide करती है वो कितने credible है नहीं है उसकी कोई guarantee नहीं है तो इसलिए मैंने इसको not credible set किया देखिए यहां मैं pass हो चुका हूँ I hope आपने यहां से learn किया होगा thank you so much for watching और अगर आप नहीं qualify कर पाया तो हमारी paid service पिर भी जर्ण किजिए thank you so much